Hello friends, you are welcome to our YouTube channel English Literature 247. As you all know, we have started a series of MCQs और उस सीरीज़ की हमारी ये सिक्सटी नाइन्थ वीडियो है। इससे पहले हमने 68 वीडियोस को डिस्कस किया है। यदि आपने उन वीडियोस को नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर वहां से देख सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम मॉडर्न एज को डिस्कस करेंगे। मॉडर्न एज की हमारी सेकंड वीडियो है और इस सीरीज़ की हमारी ये सिक्सटी नाइन्थ वीडियो है। तो चलिए हम शुरू करते हैं अपने आज के इस वीडियो को। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, William Blake is a critical work by. आपको ये बताना है कि विलियम ब्लेक एक क्रिटिकल वर्क है और इसे किसके द्वारा लिखा गया है। फर्स्ट है मैथ्यू आर्नोल्ड, सेकंड है वाल्टर पैटर, थर्ड है ए सी स्विनबर्न, फोर्थ है डब्ल्यू बी ईट्स। और फर्स्ट का हमारा सही आंसर है सी, इसे लिखा गया है ए सी स्विनबर्न के द्वारा। यदि आपने अभी तक हमारे Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया है तो उसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहां से आप हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है सेकंड नंबर का, John Drinkwater help to revive interest in. ये कहना चाहते हैं कि जॉन ड्रिंक वाटर ने किस चीज़ में इंटरेस्ट को क्रिएट करने के लिए हेल्प की। फर्स्ट है हिस्टोरिकल ड्रामा, सेकंड है प्रॉब्लम प्लेज, थर्ड है पोइटिक ड्रामा, फोर्थ है बैलेड्स। और सेकंड का हमारा सही आंसर है सी, पोइटिक ड्रामा। अगला क्वेश्चन हमारा है थर्ड नंबर का, विच लिटरेरी कैरेक्टर सेट, कौन से लिटरेरी कैरेक्टर ने कहा है इन लाइन को। My aunt died of influenza but it's my belief that they done the old woman in. First है Sam in Pickwick Papers, second है एलिजा इन पिगमेलियन, थर्ड है Miriam in Sons and Lovers, fourth है Jimmy Porter in Look Back in Anger. तो थर्ड का हमारा सही आंसर है बी, इसे बोला गया है एलिजा के द्वारा पिगमेलियन में। पिगमेलियन एक प्ले है जो कि जॉर्ज बर्नार्ड शॉ के द्वारा लिखा गया है, बहुत ही फेमस प्ले है, आपको जरूर पढ़ना चाहिए। अगला क्वेश्चन हमारा है फोर्थ नंबर का, Who wrote the play Ulysses. ये जो यूलिसिस प्ले है इसको किसके द्वारा लिखा गया है। अब ध्यान रखेंगे एक यूलिसिस पोएम भी है जिसे अल्फ्रेड लॉर्ड टेनिसन के द्वारा लिखा गया है और यहाँ आपको प्ले बताना है। फर्स्ट है विलियम ब्लेक, सेकंड है अल्फ्रेड टेनिसन, थर्ड है स्टीफन फिलिप्स, फोर्थ है जॉन डेनिस। और फोर्थ का हमारा सही आंसर है सी, इसे लिखा गया स्टीफन फिलिप्स के द्वारा। अगला क्वेश्चन हमारा है फिफ्थ नंबर का, From whom did Queen Elizabeth second inherit the throne. ये कहना चाहते हैं कि क्वीन एलिजाबेथ सेकेंड ने सल्तनत को किससे हासिल किया था, किससे इन्हें विरासत में मिली थी। फर्स्ट है एडवर्ड सेवन्थ, सेकंड है एडवर्ड एट्थ, थर्ड है जॉर्ज फिफ्थ, फोर्थ है जॉर्ज सिक्स्थ। और फाइव का हमारा सही आंसर है डी, जॉर्ज सिक्स्थ। अगला क्वेश्चन हमारा है सिक्स नंबर का, who is the author of the first man on the moon. यहाँ पे ऑन नहीं है, यहाँ, यहाँ पे है इन। तो who is the author of first man in the moon, first man in the moon का ऑथर कौन है, लेखक कौन है? फर्स्ट है ए जी गार्डिनर, सेकंड है एच जी वेल्स, थर्ड है जॉर्ज गिसिंग, फोर्थ है विलियम गोल्डिंग। और सिक्स का हमारा सही आंसर है बी, इसे लिखा गया है एच जी वेल्स के द्वारा। तो ये जो वर्क है the first man in the moon, जिसे एच जी वेल्स के द्वारा लिखा गया है, इसे पब्लिश किया गया था 1901 में और ये एक साइंटिफिक रोमांस है। अगला क्वेश्चन हमारा है सेवेंथ नंबर का, who wrote the comic novel Antique Hay. एक कॉमिक नॉवेल है जिसका नाम है Antique Hay, which depicts the aimless self absorbed cultural elite in the sad and turbulent times following the end of World War First. और आपको बताना है कि ये जो नॉवेल है एंटिक है, इसको किसके द्वारा लिखा गया है। फर्स्ट है आर्नोल्ड बेनेट, सेकंड है अल्दोस हक्सले, फोर्थ है ग्राहम ग्रीन, थर्ड है ग्राहम ग्रीन, फोर्थ है बर्नार्ड शॉ। तो सेवन्थ का हमारा सही आंसर है बी, इसे लिखा गया है अल्दोस हक्सले के द्वारा। तो ये जो नॉवेल है एंटिक है, जो कि एक कॉमिक नॉवेल है, इसे लिखा गया है अल्दोस हक्सले के द्वारा और इसे पब्लिश किया गया था 1923 में। इसकी स्टोरी जो है वो घटित होती लंदन में और ये डिपिक्ट करता है द एमलेस और self absorbed cultural elite in the sad and turbulent times following the end of World War First. अगला क्वेश्चन हमारा है एट्थ नंबर का, when did the Blitz the Blitz the German bombing of Britain take place. ये कहना चाहते हैं कि जो ब्लिट्ज यहाँ पे लिखा है ये जर्मन बॉम्बिंग है और ये कब घटित हुआ था। फर्स्ट है 1910, सेकंड है 1920s, थर्ड है 1930s, फोर्थ है 1940s और एट का हमारा सही आंसर है डी 1940s। तो ये जो ब्लिट्ज होता है जो कि जर्मन बॉम्बिंग कैंपेन होता है और ये यूनाइटेड किंगडम के अगेंस्ट में होता है जो घटित होता है 1940s में, इसलिए इसका सही आंसर होगा डी। अगला क्वेश्चन हमारा है नाइन्थ नंबर का, who wrote Down and Out in Paris and London. ये Down and Out in Paris and London ये किसके द्वारा लिखा गया है आपको बताना है। फर्स्ट है अल्डोस हक्सले, सेकंड है डब्ल्यू एच ऑडेन, थर्ड है जॉर्ज ऑरवेल, फोर्थ है जॉर्ज मेरेडिथ और नाइन्थ का हमारा सही आंसर है सी, इसे लिखा गया है जॉर्ज ऑरवेल के द्वारा। तो ये जो Down and Out in Paris and London है जिसे जॉर्ज ऑरवेल के द्वारा लिखा गया है, ये इनका फर्स्ट फुल लेंथ वर्क है जिसको पब्लिश किया गया था 1933 में और ये एक मेमोयर है, M E M O I R, memoir. Memoir क्या होता है? It is a non fiction narrative writing based on author's personal memories. ये एक नॉन फिक्शन नैरेटिव राइटिंग होती है जो ऑथर की पर्सनल मेमोरीज पे, याद पे बेस्ड होती है। अगला क्वेश्चन हमारा है टेंथ नंबर का, Which of the following plays by Galsworthy deals with the cruelties of solitary confinement? ये कहना चाहते हैं कि गाल्सवर्दी का कौन सा एक प्ले है जो डील करता है सोलिटरी कन्फाइनमेंट के क्रुएल्टीज़ पर। फर्स्ट है स्ट्राइफ, सेकंड है जस्टिस, थर्ड है द सिल्वर बॉक्स, फोर्थ है 21 डेज और टेंथ का हमारा सही आंसर है बी जस्टिस। तो ये जो जस्टिस इनका प्ले होता है जो कि जॉन गाल्सवर्दी के द्वारा लिखा गया है और इसको पब्लिश किया गया था 1910 में। डेट इसकी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछी गई है। इसमें क्या होता है कि बेसिकली ये पार्ट होता है कैंपेन का और ये कैंपेन होता है to improve condition in British prisons. इसमें क्या होता है कि जो ब्रिटेन में प्रिजन में जो क्रुएल्टी होती है उसकी कंडीशन को सुधार करने के लिए एक कैंपेन होता है, इसलिए सही आंसर होगा बी। अगला क्वेश्चन हमारा है एलेवेंथ नंबर का, Who among the following novelist wholeheartedly embraced Darwin's theory? कौन सा एक नॉवेलिस्ट है जिसने डार्विन की थ्योरी को पूरे दिल से स्वीकार किया है, आगोश लिया है, गले लगाया है? फर्स्ट है सैमुअल बटलर, सेकंड है डब्ल्यू एम थैकरे, थर्ड है ऑस्कर वाइल्ड, फोर्थ है जे बी प्रीस्टली। और एलेवेंथ का हमारा सही आंसर है ए सैमुअल बटलर। डार्विन की थ्योरी क्या होती है? डार्विन ने एक थ्योरी दी थी द थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन और उसको इन्होंने होल हार्टेडली स्वीकार किया है, इसलिए सही आंसर होगा फर्स्ट। अगला क्वेश्चन हमारा है ट्वेल्थ नंबर का, Who emphatically refuted the motto art for art sake, thus for art sake alone I would not face the toil of writing a single sentence. ये कहना चाहते हैं कौन सा एक राइटर है जिसने रिफ्यूट किया है, रिफ्यूट माने खंडन करना, आर्ट फॉर आर्ट सेक को। फर्स्ट है जॉन रस्किन, सेकंड है जे बी शॉ, थर्ड है टी एस इलियट, फोर्थ है मैथ्यू आर्नोल्ड। और ट्वेल्व का हमारा सही आंसर है बी जॉर्ज बर्नार्ड शॉ। अगला क्वेश्चन हमारा है थर्टींथ नंबर का, द नॉवेल्स इमेच्योरिटी, इमेच्योरिटी, ये थ्री नॉवेल्स यहाँ पे है। एक तो है इमेच्योरिटी है, इमेच्योरिटी, द इरेशनल नॉट दूसरी होगी, थर्ड है लव अमंग द आर्टिस्ट. ये तीन नॉवेल हैं और आपको बताना है कि किनके द्वारा लिखी गई हैं। फर्स्ट है जे बी प्रीस्टले, सेकंड है जी के चेस्टरटन, थर्ड है बर्नार्ड शॉ, फोर्थ है जॉर्ज गिसिंग। और थर्टीन का हमारा सही आंसर है सी, इसे लिखा गया है जॉर्ज बर्नार्ड शॉ के द्वारा। तो इसमें जो फर्स्ट नॉवल है इमेच्योरिटी, इसको पब्लिश किया गया था 1930 में। सेकंड है द इरेशनल नॉट, इसको पब्लिश किया गया था कंप्लीट बुक के रूप में 1905 में। थर्ड है लव अमंग द आर्टिस्ट, और इसको कंप्लीट बुक के रूप में पब्लिश किया गया था 1900 में। और ये तीनों नॉवेल लिखे गए हैं जॉर्ज बर्नार्ड शॉ के द्वारा। अगला क्वेश्चन हमारा है फोर्टीन्थ नंबर का, Which of Bernard Shaw's plays focus on the problems in parent child relationship. ये कहना चाहते हैं कि कौन सी जॉर्ज बर्नार्ड शॉ की यह प्ले है जो फोकस करता है प्रॉब्लम्स पे जो कि घटित होती हैं पेरेंट्स और चाइल्ड के रिलेशनशिप में। फर्स्ट है द मिस अलायंस, सेकंड है द मिलियनेयर्स, थर्ड है the heart break house, fourth है कैंडिडा। और 14 का हमारा सही आंसर है बी, द मिलियनेयर, द मिलियनेयर्स, इसे लिखा गया है जॉर्ज बर्नार्ड शॉ के द्वारा। अगला क्वेश्चन हमारा है 15 नंबर का, Mister Eric Vicar is a character in. आपको बताना है कि मिस्टर एरिक विकर एक कैरेक्टर है और ये किस प्ले में यूज़ किया गया है। फर्स्ट है to the light house, second है फाइन गाइंस वेक, थर्ड है द रेनबो, फोर्थ है वीमेन इन लव। तो 15 का हमारा सही आंसर है बी। ये जो कैरेक्टर है इसे यूज़ किया गया है फाइन गाइंस वेक एक को प्ले है जो कि लिखा गया आयरिश राइटर जेम्स जॉयस के द्वारा लिखा गया है, उसी में इसे यूज़ किया गया है। इसे पब्लिश किया गया था 1939 में। ये बेसिकली एक फिक्शनल फेबल्स के कलेक्शन है, फिक्शनल फेबल्स का कलेक्शन है और उसी में इस कैरेक्टर को यूज़ किया गया है। अगला क्वेश्चन हमारा है सिक्सटीन्थ नंबर का, I am the enemy you liked you killed, I am the enemy you killed my friend, I knew you in this dark, this above lines are taken from. आपको बताना है कि ये लाइन किस पोएम से ली गई है। फर्स्ट है द सोल्जर, सेकंड है dulce et decorum est, third है to his dead body, fourth है स्ट्रेंज मीटिंग। और 16 का हमारा सही आंसर है डी, स्ट्रेंज मीटिंग। तो ये जो लाइन है इसको लिया गया स्ट्रेंज मीटिंग के लिए। ये एक पोएम है जो कि विल्फ्रेड ओम के द्वारा, ओवन के द्वारा लिखा गया है और ये deal, it deals with the atrocity of world war first. ये वर्ल्ड वॉर फर्स्ट के एट्रोसिटी से डील करता है। इसे लिखा गया था 1918 में और पब्लिश किया गया था 1919 में। अगला क्वेश्चन हमारा सेवनटीन्थ है, the title of the waste land was derived from. आपको बताना है कि जो पोएम है वेस्ट लैंड जो कि टी एस एलियट के द्वारा लिखा गया है, इसकी टाइटल कहाँ से ली गई है। फर्स्ट है द गोल्डन बोस, सेकंड है from ritual to romance, third है चार्ल्स डिकन्स, फोर्थ है बॉडेलेयर। तो सेवनटीन्थ का हमारा सही आंसर है, सेवनटीन्थ का हमारा सही आंसर है बी, इसे लिखा गया है फ्रॉम रिचुअल टू रोमांस। इसको थोड़ा डिस्कस करते हैं। ये जो द वेस्ट लैंड है जो कि टी एस एलियट के द्वारा लिखा गया एक बहुत ही फेमस पोएम है, इसको पब्लिश किया गया था 1922 में। इसमें 5 सेक्शंस है। जो स्टार्टिंग के 2 सेक्शंस होते हैं, यानी कि फर्स्ट है the barrier of the dead और सेकंड है द गेम ऑफ चेस। ये दोनों सेक्शन को पब्लिश किया जाता है और उसकी टाइटल होती है he do the police in different voices. Repeat करता हूँ, he do the police in different voices, इस टाइटल से इन दो सेक्शन को पब्लिश किया जाता है और ये जो टाइटल है वो चार्ल्स डिकन की नॉवेल और म्यूचुअल फ्रेंड से ली गई है।
लेकिन जब इसमें थ्री और सेक्शन को ऐड किया जाता है और वो थ्री सेक्शन है the fire sermon, the death by water, what the thunder said, और जब ये फाइव सेक्शन कंप्लीट हो जाता है तो इसको पब्लिश किया जाता है द वेस्ट लैंड से। और ये जो वेस्ट लैंड ये टाइटल है इसको लिया गया है फ्रॉम रिचुअल टू रोमांस, इसलिए हमारा सही आंसर होगा बी। अगला क्वेश्चन हमारा है eighteenth, D H Lawrence women in love is the sequel of. ये कहना चाहते हैं डी एच लॉरेंस का जो प्ले है वीमेन इन लव ये किसका सिक्वल है? फर्स्ट है सन्स एंड लवर्स, सेकंड है द रेनबो, थर्ड है द प्लम्ड सरपेंट, फोर्थ है द कैंगरू। और एटीन्थ का सही आंसर है बी, द रेनबो। तो ये जो वीमेन इन लव होता है जो कि एक नॉवेल है डी एच लॉरेंस के द्वारा लिखी गई है, इसको पब्लिश किया गया था 1920 में। ये सीक्वल होता है इनका एक अर्लियर नॉवेल का जिसका नाम है द रेनबो। द रेनबो को पब्लिश किया गया था 1915 में और उसी का ये सीक्वल होता है। अगला क्वेश्चन हमारा है nineteenth, Brighton Rock is a novel by. ये ब्राइटन रॉक एक नॉवेल है, आपको बताना है किसके द्वारा लिखी गई है। फर्स्ट है विलियम गोल्डिंग, सेकंड है आयरिस मडोच, थर्ड है अल्डोज हक्सले, फोर्थ है ग्राहम ग्रीन। और नाइनटीन का हमारा सही आंसर है डी, इसे लिखा गया ग्राहम ग्रीन के द्वारा। अगला क्वेश्चन हमारा है twentieth, Shaw's apple cart exposes the unrealities of. George Bernard Shaw का जो नॉवेल है एप्पल कार्ट, ये एक्सपोज करता है किस अनरियलिटीज़ को? फर्स्ट है इलेक्शंस, सेकंड है डेमोक्रेसी, थर्ड है पॉलिटिकल लीडरशिप, फोर्थ है द एथिक्स ऑफ पॉलिटिक्स। और ट्वेंटियथ का हमारा सही आंसर है बी है, ये डेमोक्रेसीज के अनरियलिटीज़ को एक्सपोज करता है, उजागर करता है। अगला क्वेश्चन हमारा है ट्वेंटी फर्स्ट नंबर का, brother to a prince and fellow to a beggar if he be found worthy this is the epigraph of. Epigraph यानी कि कोई वर्क लिखने से पहले जो लाइन ये कोटेशन लिखा जाता है उसी को एपिग्राफ कहते हैं। और आपको बताना है कि ये जो लाइन है ये किसकी एपिग्राफ के रूप में यूज़ की गई है। फर्स्ट है T S Eliot's the Hollow Man, second है Rudyard Kipling's the man who would be the king, third है George Eliot's Silas Marner, fourth है E M Forster's Howards End. तो ट्वेंटी फर्स्ट का हमारा सही आंसर है B, Rudyard Kipling's the man who would be the king. ये एक स्टोरी है basically the man who would be the king, ये एक स्टोरी है टू ब्रिटिश एडवेंचरस की और इसे पब्लिश किया गया था 1888 में, लिखा गया है रुडयार्ड किपलिंग के द्वारा और इसी में ये लाइन यूज़ की गई है एपिग्राफ के रूप में। अगला क्वेश्चन हमारा है twenty second, examine the following statement and and identify one of them which is not true. ये सारे स्टेटमेंट को रीड करके आपको बताना है कि कौन सा एक सही नहीं है। फर्स्ट है Rudyard Kipling died in the year 1936।
तो ये वाला सही है। सेकंड है he was born in India but schooled in England, और ये भी सही है। सी है he return to India as a police constable in Burma, और ये सही नहीं है। फोर्थ है he is the author of Jungle Book and Barrack Room Ballads, ये भी सही है। दैट मीन्स कि जो हमारा 22 है उसका सी सही आंसर होगा, सी वाला सही नहीं है, बाकी सारे सही हैं। अगला क्वेश्चन हमारा हो जाएगा ट्वेंटी थर्ड नंबर का। The protagonist returns with an admonition the diamond sent to him for smuggling out a packet of diamonds as a bribe. This scene occurs in one of the novels of Graham, Graham Greene. Identify the novel. ये जो ऊपर मेंशन की गई है लाइनें, तो ये बेसिकली एक सीन है जो कि घटित होती है ग्राहम ग्रीन की एक नॉवेल में। आपको उस नॉवेल की पहचान करना है। फर्स्ट है the end of the affair, second है the heart of the matter, third है the ministry of fear, fourth है और आवर मैन इन हैवाना। तो ट्वेंटी थर्ड का हमारा सही आंसर है बी, यानी कि the heart of the matter में घटित होता है, जिसे ग्राहम बेल, ग्राहम ग्रीन के द्वारा लिखा गया है। हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी फोर्थ है, which character represents Karl Marx in Orwell's Animal Farm. ये कहना चाहते हैं कि कौन सा एक कैरेक्टर है जो कार्ल मार्क्स को रिप्रेजेंट करता है ऑरवेल की वर्क एनिमल फार्म में। फर्स्ट है नेपोलियन, सेकंड है बॉक्सर, थर्ड है स्नोबॉल, फोर्थ है ओल्ड मेजर। और ट्वेंटी फोर्थ का हमारा सही आंसर है डी, ओल्ड मेजर। तो ये जो है बेसिकली एनिमल फॉर्म जो है, एनिमल फॉर्म इसके लिखा गया है जॉर्ज ऑरवेल के द्वारा। ये एक एलिगरी है, एलिगरी नोवेला है और इसे पब्लिश किया गया था 1945 में। इसकी स्टोरी कुछ इस तरह से होती है कि जो एनिमल्स फॉर्म में जो एनिमल्स होते हैं वो अपने मालिक के खिलाफ में विद्रोह कर देते हैं। उनका मालिक एक ह्यूमन होता है और उसी के खिलाफ में वो विद्रोह कर देते हैं और उसी में एक जो है ये कार्ल मार्क्स जो होते हैं इनको रिप्रेजेंट किया गया है ओल्ड मेजर से, इसलिए हमारा सही आंसर होगा डी। तो ये रहे हमारे आज के क्वेश्चन, हमें उम्मीद है आपको समझ आए होंगे। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then take care, have a good time.